इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
PASSIFLORA INCARNATA Mother Tincture एक उत्कृष्ट होम्योपैथिक टिंचर है, जो अनिद्रा और गंभीर बीमारियों में सूजन से जुड़ी स्थितियों के इलाज के लिए एक विश्वसनीय उपाय है। इसमें ऐंठनरोधी गुण होते हैं, जो इसे मांसपेशियों की ऐंठन और ऐंठन के लिए एक उपयोगी उपाय बनाता है और इसका उपयोग काली खांसी के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये हल्के शामक के रूप में कार्य करता है और अनिद्रा से पीड़ित रोगियों में नींद को बढ़ावा देने के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है। दो, अनिद्रा के कारण होने वाले गंभीर दर्दनाक सिरदर्द से राहत मिलती है। तीन, बच्चों में ऐंठन के इलाज के लिए उत्कृष्ट उपाय। चार, इसका उपयोग मासिक धर्म की असामान्यताओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। पाँच, यह मासिक धर्म में देरी के कारण होने वाले दर्द से राहत देता है और अनियमित मासिक धर्म का इलाज करता है। छह, श्वसन तंत्र पर उल्लेखनीय प्रभाव डालता है और काली खांसी से जुड़े टॉन्सिल को ठीक करता है। सात, होम्योपैथिक संरचना के आधार पर इसका उपयोग करना सुरक्षित है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।